हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे chilbilains के treatment के बारे में, जिसको हिंदी में अगर बोला जाए तो बीमारी भी बोलते हैं। इसमें क्या होता है दोस्तों, आप देख सकते हैं सर्दियों में हाथ पैरों में सूजन तथा जलन होने लगती है और रेडनेस सी हो जाती है। ये क्यों होती है, इसके क्या साइन एंड symptoms होते हैं, क्या कारण होते हैं और इसमें दिया जाने वाला treatment क्या होता है, ये सभी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे chilbilains के साइन एंड symptoms और chilbilains क्या होता है उसके बारे में। फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं chilbilains जो है दो शब्दों से मिलकर बना है, चिल यानी कि ठंड यानी कि कोल्ड और ब्लेंस यानी कि सोर, जहाँ भी जख्म या घाव हो गए उसको ब्लेंस कहते हैं। तो इन दोनों से शब्दों से मिलकर ये chilbilains बना है। ये आप देख सकते हैं, ये रेडनेस ही है, ये रेडनेस ही है, इसको हम chilbilains कहते हैं और ये सर्दियों के मौसम में अधिकतर देखने को मिलती है। इसमें क्या होता है फ्रेंड्स कि जो chilbilains की समस्या जब हो जाती है तो दो कंडीशंस होती हैं। एक तो कोल्ड एक्सपोजर से क्या होता है कि जो हमारे ब्लड वेसल्स होते हैं, जो हमारे ब्लड वेसल्स होते हैं जिसमें ये रक्त बह रहा होता है, तो उसमें जो हमारा ब्लड होता है वो जम जाता है, यानी कि जब वो सिकुड़ जाती हैं तो एक जगह पर इकट्ठा हो जाता है, जिससे ये chilbilains की समस्याएं हो जाती हैं। और जब हीट एक्सपोजर होता है तो उसमें ब्लड वेसल जो होती हैं डायलेट यानी कि फूल जाती हैं, तो जो ब्लड का सर्कुलेशन होता है वो सही तरह से होता है, तब कोई समस्या नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, जब ये chilbilains होता है तो आप देख सकते हैं इसमें symptoms जो हमें देखने को मिलते हैं वो ये होते हैं कि स्वेलिंग सी हो जाती है, जहाँ भी आपको chilbilains की समस्या होती है आप देख सकते हैं वहाँ आपके पैरों में या हाथों की उंगलियों में सूजन सी रहेगी, उसमें बहुत ज़्यादा रेडनेस यानी चकत्ते से हो जाएंगे आपको, और उसमें बहुत ज़्यादा जलन और दर्द रहता है, ये आप देख सकते हैं। Then और जहाँ भी ये chilbilains की समस्या होती है वहाँ पे आपको वार्म यानी कि गरम-गरम सा देखने को मिलता है। तो ये इसके साइन symptoms और कुछ कारण हैं जो कि chilbilains के कारण हो जाते हैं, सिकुड़ जाते हैं और हमारे chilbilains की समस्या हो जाती है। तो उसमें आपको ये चार symptoms देखने को मिलते हैं। एक तो आपके पैरों पे जहाँ भी या हाथों की उंगलियों पे स्वेलिंग हो जाएगी जहाँ भी ये समस्या होगी, उसके साथ साथ आपको रेडनेस सी चकत्ते सी टाइप के ये आपको देखने को मिलेंगे। Then उसके अलावा आपको पैरों में जलन सी रहेगी, दर्द रहेगा और इचिंग सी आपको लगने लगेगी। Then आपकी जो स्किन है वहाँ पे गरम-गरम सा स्किन हो जाता है। तो ये कुछ इसके कॉज हैं, symptoms हैं। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं इसके treatment के बारे में कि इसमें क्या treatment दिया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, इसमें जो treatment होता है उसमें आपको मुख्यतः चार टैबलेट होती हैं जो कि जीरोडोल एसपी, लेवोसिट्रिजिन, वाइसलोन, मासेफ, जिसके अंदर सेफेक्सिम 200 हंड्रेड drug present होता है। दोस्तों ये जो जीरोडोल एसपी है ये उंगलियों में जहाँ दर्द हो रहा है, जलन हो रही है या स्वेलिंग है उसको कम करता है, तथा जो लेवोसिट्रिजिन है वो एक एंटीहिस्टामिन है जो कि पैरों में इचिंग वगैरह की समस्या हो रही है उसको कम करेगा। और जो बाइसलोन है वो दोस्तों एक स्टेरॉयड है जो आपकी जो इन्फ्लामेशन है और चकत्ते से रेडनेस हो गई है उसको ख़त्म करेगा, तथा सिफेक्सिम एक एंटीबायोटिक है तो आपके जो भी जख्म हो गए या घाव हो गए उसको ठीक करेगा। उसके अलावा दोस्तों एक क्रीम और आती है फुसीवेट क्रीम, इसके अंदर फ्यूसेमाइड तथा बीटामेथासोन होता है और इसको भी लोकली अप्लाई किया जाता है जहाँ भी हाथ पैरों की उंगलियों में ये समस्याएं होती हैं। तो फ्रेंड्स इसको भी दिन में दो बार लगाया जाता है और ये पूरी जो ट्रीटमेंट है आपको दिन में दो बार लेना है तथा दो से तीन दिन तक इसको लेना है, जिससे आपकी जो ये chilbilains की समस्या है वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये पूरी जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और ऐसी हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।